बच्चो आज आपको एक एसरसन रिजन की स्ट्राडेजी बताता हूं क्योंकि बोर्ड के लिए एक नया फॉर्मेट और बहुत कन्फूजन हो रहा है बच्चो को बच्चो ये चार ओप्शन मिलेंगे इन चार ओप्शन के एक एसरसन रिजन मिलता है क्या से पढ़ना है आपको जब इस question को handle करना है पहले reason पढ़ो reason पढ़ो क्योंकि reason हमेशा किसी basic concept या law पे होता है जो आपको generally पता होता है as an sun कभी नहीं पढ़ना पहले पहले reason पढ़ो electric field is equal to the negative gradient of potential आपको याद आ गया हाँ इकोल to minus delta v by delta r होता है इसका मलब ये correct है और अगर correct है तो इसका मलब इन दो case में ही reason correct होता है तो इसका मतलब इसको छोड़ दो अगर य पोल्स होता य धो फोल्स होते है तो उपर के दो option गळ当 है इसका मलब ये correct होता heak इसके बाद क्या करना आपको जब आपको पता लगते हैं कि यह ठीक है फिर इसको आगे एक वर्ड अपनी तरफ से जोट तो that's why as a sin if the potential is constant in a certain region of space the electric field in that region must be zero सभी बात है अगर यह constant हो जाए तो electric field zero हो जाएगा तो इसका वाले correct explanation भी है तो इन दोनों में से यह option ठीक हो गया अगर यह correct explanation ना होता तो यह correct हो जाता तो हमेशा कोई भी subject हो आपका हमेशा पहले reason पढ़ेंगे reason पढ़ते ही दो options अलग हो जाते हैं दो बच्चे उन में से फिर check करेंगे that's why लगा के अगर that's why को suit कर रहा ही है तो इसका वालब सही है option तो a option होगा otherwise b ठीक है बाई बच्चो